इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। मेनोपॉज या स्टेरॉइड्स के इस्तेमाल की वजह से हड्डियों में आने वाली कमजोरी यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस को रोकने या उससे बचने के लिए Risofos 150 टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा के इस्तेमाल से हड्डियां टूटने का खतरा कम हो सकता है। Risofos 150 टैबलेट को भोजन के बिना लेना सबसे अच्छा है। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए। इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा। जब तक आप पूरा न कर लें तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आपको बेहतर महसूस होने लगा हो। इस दवा का पूरा लाभ लेने में कई दिन लग सकते हैं। Risofos 150 टैबलेट इलाज के कार्यक्रम का एक हिस्सा है जिसमें आपके आहार में बदलाव और कैल्शियम और विटामिन सप्लीमेंट लेना भी शामिल हो सकते हैं। सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में सिर दर्द, मस्कुलोस्केलेटल पेन यानी कि हड्डियों, मांसपेशियों या जोड़ों में दर्द, अपच, सीने में जलन और डायरिया यानी कि दस्त शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और थोड़े समय बाद गायब हो जाएंगे। अगर वो ठीक नहीं होते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आप डिहाइड्रेटेड हैं, अगर आप डायरेटिक मेडिसिन यानी कि वाटर पिल लेते हैं या अगर आपको पहले से ही किडनी की बीमारी है तो Risofos 150 टैबलेट किडनी की गंभीर समस्याओं का कारण बन सकता है। इससे रक्त में कैल्शियम के स्तरों में कमी भी आ सकती है जिसके कारण मुंह या जबड़े में तेज दर्द हो सकता है। ये गंभीर साइड इफ़ेक्ट हैं और तत्काल मेडिकल सहायता ज़रूरी है। अपने डॉक्टर को सीधे बताएं। अगर आप स्तनपान कराती हैं तो आपको यह दवा नहीं दी जानी चाहिए। इसे लेने से पहले अगर आपको किडनी से संबंधित कोई समस्या है या आपका कैल्शियम लेवल कम है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। इसके अलावा डॉक्टर को अन्य सभी सेवन की जा रही दवाओं के बारे में बताएं। इनमें से कुछ इस इंजेक्शन को प्रभावित कर सकते हैं या इस इंजेक्शन से प्रभावित हो सकते हैं। विशेष रूप से गंभीर संक्रमण का इलाज करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाएं और कैंसर और ऑस्टियोपोरोसिस का इलाज करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाएं। अपने किडनी फंक्शन और मिनरल के लेवल की जांच करने के लिए आपको अक्सर मेडिकल टेस्ट की आवश्यकता पड़ सकती है। धूम्रपान से बचें या धूम्रपान छोड़ दें क्योंकि इससे आपकी हड्डियों में खनिज घनत्व कम हो सकता है। परिणामस्वरूप इनमें फ्रैक्चर की आशंका बढ़ जाती है। अधिक मात्रा में शराब पीने से हड्डी का नुकसान भी हो सकता है और इससे बचना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।